रंगीन जालरों से सजे मंदिर, सडक पर लगे भव्य पंडाल, गणपती बप्पा की गगन चुम्बी मूर्तिया और उनके दर्शन के लिए भक्तों की लंबी कतारी जल्द ही कुछ ऐसा ही नजारा देश भर में देखने को मिलेगा क्योंकि गणेश चतुर्थी का त्योहार आ रहा है क्या आप इस शुब दिन के लिए तैयार हैं? गणपती बप्पा को खुश करने के लिए इस दिन व्रत भी रखा जाता है पर गणेश चतुर्थी की तारीखों के साथ कन्फ्यूजन है तो हम इसे क्लियर कर देते हैं इसके लिए लोकल इटीन ने हरिदवार की जोतिशी पंडित शुरीधर शास्त्री से खाज बाचुईत की है साल 2024 में गणेश चतुर्थी 7 सितंबर शनिवार को मनाई जाएगी लेकिन यहाँ पर ये ध्यान देने वाली बात है कि गणेश चतुर्थी दो तारीखों में पड़ रही है पंचांग की अनुसार भादरपद शुक्लिपक्ष की चतुर्थी तिथी 6 सितंबर को दोपहर 12 बचकर 9 मिनिट से शुरू होकर 7 सितंबर को दोपहर 2 बचकर 6 मिनिट तक रहेगी जोतिश श्वास्तर की अनुसार धारमेक अनुस्ठान और व्रत को उद्यातिती में करना अच्छा माना जाता है इस साल 7 सितंबर को गणेश चतुर्थी की उद्यातिती होगी इसका मतलब है कि 7 सितंबर को सूर्यदय से पहले स्नान करें और व्रत का संकल्प लें ये सबसे अच्छा रहेगा गणेश चतुर्थी पर भगवान गणेश का जन्म हुआ था इसे बड़े धूम धाम से गणपती बबबा के जन्मोचव की रूप में मनाया जाता है हिंदु धर्म में इस दिन भगवान गणेश को घर में स्तापित किया जाता है इस दौरान गणेश जी की पूजा की जाती है और उन्हें मोदक का भोग लगाया जाता है साथ सितंबर को सूर्यदय से पहले स्नान करें और गणेश जी के सामने व्रत का संकल्प लें भगवान गणेश की पूजा विधी पूर्वक करें और उनका प्रियभोग उन्हें अर्पित करें विशेश रूप से अगर गणेश चतुर्थी रविवार या मंगलवार को आती है तो उसे महा चतुर्थी माना जाता है और इसका फल करोडों गुना ज्यादा मिलता है गणेश चतुर्थी का व्रत विधी पूर्वक और सही तिथी पर करने से भगवान गणेश की खास कृपा मिलती है आपके जीवन में सुक्सम्रिधी और शांती बनी रहती है गणेश चतुर्थी को सही तरीके से मनाएं ऐसी ही धार्मिक जानकारी के अपडेट्स के लिए देखते रहें लोकलेटी